हे गाइस, देखो एक ऐसी कंपनी है जो टाटा, अदानी, रिलायंस सबसे बड़ी है, तो इनसे भी बड़ी कंपनी है, समझ रहे हो ना। अब मैं इनका नाम क्यों लेना चाहता हूँ, अभी देखो मैं आपको बता दूँ, रिलायंस गिरेगा तो क्या होगा। रिलायंस का सबसे ज़्यादा वेटेज है ना निफ्टी में, है कि नहीं है। तो अगर रिलायंस में 10 से 12 परसेंट की गिरावट होती है तो फिर क्या हो जाएगा, निफ्टी धड़ाक से गिर जाएगा एकदम नीचे, कोई पूछने वाली बात नहीं है, इसमें कोई डाउट नहीं है, क्योंकि निफ्टी में सबसे ज़्यादा वेटेज रिलायंस का ही है, है कि नहीं है। और उसके बाद टीसीएस, दूसरा सबसे ज़्यादा वेटेज टीसीएस का है, है कि नहीं। तो ये क्या है कि ये बड़े बड़े बिजनेस है, ये बड़े बड़े बिजनेस है। अगर ये गिर जाएंगे तो क्या होगा कि निफ्टी गिरेगा और निफ्टी के साथ साथ निफ्टी के अंदर जितने कंपनी है सब गिरेंगे, और फिर उसके बाद स्मॉल कैप मिड कैप, मतलब सबको गिरना पड़ेगा बड़े, ठीक है। ये तो हो गया इंडिया का, ये इंडिया के सबसे बड़े बड़े बिजनेस हैं। अब उनके बारे में क्या, जो कि वर्ल्ड में नंबर वन आते हैं, पूरी पूरे धरती पे नंबर वन सबसे बड़ा बिजनेस अगर वो गिरता है जो कि अमेरिका में है, तो सोचिए कितना बड़ा गिरावट देखने को मिल सकता है करके, है कि नहीं है। जैसे लास्ट वर्किंग डे में आप लोगों ने देखा होगा कि डाउजो में गिरावट देखने को मिली थी और वीकनेस देखने को मिला, इसके पीछे का कुछ रीज़न आपको देखने को मिलेगा। देखो टेस्ला, भाई टेस्ला में जो स्टॉक में जो गिरावट देखने को मिला ना, कल जो गिरावट देखने को मिला ना, वो बहुत बड़ी गिरावट थी। ये तो आपको दिख रहा है कि 8 से 10 परसेंट यहाँ गिरा हुआ, लेकिन एक्चुअल में ये स्टॉक 14 परसेंट गिरा था कल के डेट में, देख लीजिए। ऊपर से जब स्टॉक गिरना स्टार्ट किया ना तो भाई रुकावट नाम की कोई चीज़ ही नहीं थी, 14 परसेंट गिरा था ये स्टॉक। टेस्ला का मतलब मैं आपको बता देना चाहता हूँ, एलन मस्क वर्ल्ड में कभी फर्स्ट रिचेस्ट पर्सन में आते हैं, कभी सेकंड रिचेस्ट पर्सन में आते हैं, और जेफ बेजोस फर्स्ट सेकंड, यही दोनों आपस में up and down up and down होते रहते हैं। अब आप सोच ले, अगर आप सोच लीजिए कि भाई टेस्ला जैसा स्टॉक, अमेजोन जैसा स्टॉक, हालांकि सबसे बड़े बिजनेसेस में नाम आता है एप्पल, एप्पल जैसा स्टॉक, जब ये सारे गिरेंगे तो फिर सोचो इनका वेटेज कितना होगा वहाँ का Market में। अब ये सारे गिरेंगे तो भाई पक्का है कि Market के लोग कमज़ोर करके रख देंगे, ये लोग वीकनेस तो करेंगे ही करेंगे। एप्पल भी बोला जा रहा है कि भाई अब ये भी अपने 52 वीक लो के बाजू में आना स्टार्ट कर दीजिए। एप्पल जैसा स्टॉक मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि 30 परसेंट बहुत है। देखो अब लोग बोले कि भाई क्या है, देखो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि मान लेते हैं कि आपने एफडी करवाया, ठीक है, एफडी में अब आप क्या उम्मीद करते हो कि पाँच परसेंट का गारंटी रिटर्न तो मिल जाएगा। एक साल बाद आप जाते हो, बैंक वाले बोलते हैं कि भाई भैया आप सत्तर हज़ार रुपये लेकर जाओ, बोलेंगे भाई सत्तर हज़ार क्यों, मैंने तो एफडी करवाया था ना, मैंने तो एफडी करवाया था, मुझे तो एक लाख पाँच हज़ार रुपये चाहिए करके। तो बैंक वाला अगर आपको सत्तर हज़ार रुपये देगा तो क्या शौक लगेगा? नहीं, कुछ शौक नहीं लगेगा, ये तो आम बात है। अब कैसे आम बात है मैं आपको बताता हूँ। स्टॉक Market में अगर आप एक लाख रुपये लगाते हो, एक लाख रुपये लगाते हो और मान लेते हैं आपने अमेजोन शेयर खरीदा, अमेजोन का शेयर का प्राइस अभी सिक्सटी परसेंट गिरा हुआ करके, कितना सिक्सटी परसेंट गिरा हुआ, तो बचे कितने चालीस हज़ार रुपये। तो लोग क्या बोलेंगे, हाँ भाई चालीस हज़ार रुपये चलो कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। सोचो तो स्टॉक Market में सिक्सटी परसेंट का गिरावट हो गया अमेज़न में, तो इतनी बड़ी इतना बड़ा मतलब कोई टेंशन वाली बात नहीं है। लेकिन अगर एफडी में थोड़ा बहुत भी गिरावट हो जाए तो टेंशन वाली बात होती है। तो मैं एफडी को क्यों कंपेयर कर रहा हूँ एप्पल से? एफडी का मतलब क्या होता है, थोड़ा सिक्योर होता है कि नहीं है? तो एप्पल कंपनी का मतलब वो भी सिक्योर है। सिक्योर क्यों है मैं आपको बता देना चाहता हूँ। इनके पास एक ऐसा मोट है, ऐसा मोट है कि भाई और किसी के पास है ही नहीं। मोबाइल का मतलब एप्पल, याद रखिएगा। टैब का मतलब एप्पल, मतलब एप्पल आजकल के रेट में सबसे ज़्यादा एप्पल का जो प्रोडक्ट होता है ना, फिफ्टी परसेंट मार्जिन कंपनी खुद रखती है। कितना? Fifty percent. हालांकि वॉरेन बफेट ने भी इस कंपनी में पाँच परसेंट से ज़्यादा हिस्सेदारी खरीद रखा है। फिफ्टी परसेंट मार्जिन, इतना ज़्यादा मार्जिन आपको वर्ल्ड में किसी कंपनी में देखने को नहीं मिलेगा, वर्ल्ड में, पूरे वर्ल्ड में, सोच लीजिए। इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूं कि एप्पल अगर थर्टी परसेंट गिरा है मतलब समझो कुछ बहुत बड़ा बुरा हुआ है। ये मैं आपको समझाना चाहता हूं इतना एग्जाम्पल देने के बाद, ठीक है। तो एप्पल जैसे स्टॉक्स में, अमेजॉन जैसे स्टॉक्स में बड़ी बड़ी गिरावट देखने को मिली अमेरिका में, तो इसके वजह से इंडिया में गिरावट देखने को मिला। ये एक साल में देखो 48 परसेंट, और अगर अच्छी तरीके से दिखाता हूं मैं आपको और टॉप लेवल से 50 परसेंट, राइट, 53.85 परसेंट, मतलब समझो 54 परसेंट तक का गिरावट यहाँ पर भी है कि नहीं है। आप समझो अमेजोन जैसे स्टॉक्स में 54 परसेंट तक का गिरावट है, टेस्ला जैसे स्टॉक्स में भाई 70 परसेंट तक से ज़्यादा गिरावट है, एप्पल जैसे स्टॉक्स में 30 परसेंट, मतलब समझो कि अमेरिका के जो बड़े बड़े बिजनेस हैं उनको तकलीफ हो रही है। तो इसके वजह से डाउजो में भी गिरावट देखने को मिला, इसके वजह से निफ्टी में भी वीकनेस देखने को मिला, और इसी की वजह से ही निफ्टी के स्टॉक गिर रहे हैं और हमारा मार्केट भी थोड़ा बहुत वीक परफॉर्म कर रहा है। चीज़ें समझ में आ गई होगी आप लोगों को। और चाइना में कोविड का जो सिलसिला चल रहा भाई वो तो कंटिन्यू है, देख लीजिए सारे खबर दो घंटे, दस घंटे, पाँच घंटे, मतलब ये सारे अभी आए हैं। टॉप स्टोरी आपको बताया जा रहा है चाइना के बारे में, देख लीजिए। तो कोविड का सिचुएशन मतलब थोड़ा बहुत ज़्यादा हो रहा करके। तो हम इंडिया में हम सेफ़ हैं, इंडिया में दोनों तरफ से सेफ्टी है, यहाँ पर कोविड भी नहीं है और ना ही ज़्यादा रिसेशन भी देखने को मिल रहा है। तो ये सारी आ, ऐसी खबर है जिसके वजह से मार्केट में कमज़ोरी देखने को मिल रही है। हालांकि बजट है और क्वार्टर रिजल्ट भी आना स्टार्ट हो गया और बजट भी है, तो ये सारी चीज़ों पे हमें ध्यान रखना है। देखिएगा आने वाले छः महीने में, एक साल में सब कुछ ठीक हो जाएगा। और ठीक क्या हो जाएगा, आ, सब कुछ मतलब आ, कुछ ऐसे भी स्टॉक रहेंगे जो आपको बहुत बड़ा रिटर्न निकाल के भी दे देंगे, तो आपको वहाँ नज़र रखना है जो बहुत बड़ा पॉजिटिविटी आपको निकाल के देने वाला है। तो इससे पता चलता है कि हर जगह अच्छे अच्छे जगहों पे बड़ा गिरावट देखने को मिला है। हमें भी थोड़ा बहुत जो है अपने पेशेंस में अच्छे स्टॉक को रखना चाहिए और फ्यूचर के लिए सोचना चाहिए। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में।